Hi everyone, welcome back to Apni Pariksha. मेरा नाम है दिशा। कैसे हो आप सभी? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और अपने ssc stenographer की या सीजीएल के एग्जाम की तैयारी बहुत अच्छे तरीके से कर रहे होंगे। इस वीडियो में गाइज हम डिस्कस करेंगे कि सीजीएल की एग्जाम डेट्स आ चुकी है, जो हमने अपने टेलीग्राम ग्रुप में एक्सपेक्टेड डेट्स लिखी थी, एग्जैक्ट सेम डेट्स आई है। इनफैक्ट मैंने आपको बोला था कि एक दो टीचर्स हैं जिनके काफी अच्छे सोर्सेज हैं, मैंने क्रेडिट नहीं लिया था, मैंने आपको बोला था उनके सोर्सेज मतलब ये मान लो रिलायबल हैं, और वही चीज हुई। आपके एसएससी के सीजीएल का जो एग्जामिनेशन है that is from 9 September to 26 September, approximately 2 weeks ये एग्जामिनेशन जो है वो चलने वाला है यहाँ पे। अब क्वेश्चन यहाँ पे ये उठता है कि SSC STENO का एग्जामिनेशन कब होगा, क्योंकि सीजीएल, एमटीएस और स्टेनोग्राफर का एग्जामिनेशन ऑलमोस्ट साथ में होने वाले थे और एसएससी ने ऐसा धप्पा दिया है, एक महीना, एग्जैक्ट एक महीना पहले आपको डेट्स दे दी है कि अब आपका एग्जामिनेशन होने वाला है। तो स्टेनोग्राफर के एग्जामिनेशंस की डेट क्या हो सकती है, क्योंकि देखो आज है 8 अगस्त, 8 अगस्त है आज, 9 सितंबर से पेपर है। केकेआर का रीजन का स्टेटस भी आउट हो गया है कि कब किसका कब एग्जामिनेशन पड़ने वाला है सीजीएल का। Now talking about कि एमटीएस का एग्जामिनेशन भी अक्टूबर में होने वाला है और स्टेनो का एग्जामिनेशन भी होने वाला है। तो गाइज मैं आपको बता दूं कि आपका एमटीएस का एग्जामिनेशन फॉर श्योर अक्टूबर में ही शुरू होगा। मोस्ट प्रोबेबली एमटीएस जो है वो लंबा एग्जामिनेशन है, वो आपका मिड में शुरू हो सकता है, किसके, अक्टूबर में। स्टार्टिंग में उसे जगह नहीं मिल पाएगी, रीजन बीइंग कि बहुत सारे बैंकिंग के भी एग्जामिनेशन साथ में चल रहे हैं और टीसीएस ही एग्जामिनेशन बैंकिंग के, एसएससी के और डी ट्रिपल एस बी के लेता हुआ आया है। <clears throat> अब, अब हम बात करेंगे कि एमटीएस के एग्जामिनेशन के कुछ दिनों बाद ही आपको स्टेनो का एग्जामिनेशन दिख सकता है। अब मैं आपको एक चीज बोलने जा रही हूं जिस चीज को आप मार्क कर लेना और वीडियो पूरी देखना। या तो आपका एग्जामिनेशन जो इसका है, what do we call it, steno, steno का एग्जामिनेशन या तो आपका 20 अक्टूबर से लेके 30 अक्टूबर के बीच होगा, या तो ये 5 नवंबर के बाद होने की पॉसिबिलिटी ज्यादा है। ध्यान रखिएगा, 20 से 30 अक्टूबर के बीच में 2 दिन में शायद एसएससी जो है वो एग्जामिनेशन ले लेगा, 2 या 3 दिन निकाल के, क्योंकि 2 ही दिन में 3 शिफ्ट मतलब 3 3 मतलब 6 शिफ्ट में पेपर कंप्लीट करा लेगा। अदरवाइज ये एग्जामिनेशन नवंबर की फर्स्ट या 1.5 वीक में चला जाएगा। मैं आपको कह रही हूं कि ये एग्जामिनेशन नवंबर एंड नहीं जाएगा, प्लीज अपनी तैयारी अक्टूबर एंड के हिसाब से ही करो। जब एसएससी सीजीएल जैसा सीरियस एग्जामिनेशन सितंबर के स्टार्टिंग से लेना शुरू कर सकता है तो वो एमटीएस और स्टेनो को भी अक्टूबर में ले सकता है। आपको इस बात का ध्यान जो है वो रखना पड़ेगा। बहुत सारे लोगों ने सोर्सेस पे, मैं अपनी सोर्सेज नहीं बोल रही, जिन टीचर ने ये बोला था उनको बोला था कि ऐसा नहीं हो सकता, एसएससी सिर्फ एक महीने पहले नहीं बताएगा, सब बताएगा। एसएससी का मन चलेगा वो 15 दिन पहले बताएगा, एसएससी का मन चलेगा वो 3 महीने पहले बताएगा। ये एसएससी पे डिपेंड करता है।
डिपेंड क्या करता है स्टूडेंट्स पे कि वो चुपचाप अपनी पढ़ाई करे। एंड मैं आपको लिखित बोल रही हूँ कि 30 सितंबर तक अगर आपने अपना सिलेबस ठीक से कंप्लीट करके रिवीजन कर लिया so you are in, otherwise आपको बहुत दिक्कत आ जाएगी सीबीटी में। क्यों? क्योंकि जो इंसान अच्छे से प्रिपेयर कर रहा है, मार्जिन से 23 में रह गया था, 24 के लिए कर रहा है, वैकेंसी ज्यादा है, उसका ज्यादा हक है वैकेंसी इस पे रेदर देन जो स्टूडेंट आराम आराम से अभी तक सिलेबस ही कंप्लीट कर रहा है। और ये बात आपको कड़वी लगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी अगर गाइज आपको वीडियो अच्छी लगे तो आपको पता है इसे लाइक सब्सक्राइब शेयर करना है। और हमने प्रैक्टिस मेंटोरशिप निकाल रखी है जो कि 26 जुलाई से चल रही है, आप चाहे तो ज्वाइन कर सकते हो। छह सौ रुपए वन टाइम पेमेंट है, मतलब एग्जाम डेट तक हम आपको मेंटोरशिप प्रोवाइड करेंगे। अगर आपको लगे कि आपको लेना है, ये डेली टाइम टेबल और डेली गाइडेंस का एक मेंटोरशिप प्रोग्राम है सीबीटी एग्जामिनेशन के लिए। इसी मेंटोरशिप से पिछले साल 70 से ऊपर स्टूडेंट्स का सिलेक्शन SSC steno 2023 में हुआ था। अगर आपको लेना है आप टेलीग्राम पे मैसेज कर सकते हो एट द रेट दिशा 1400 पे सर्च कर लीजिएगा, या मैं टेलीग्राम का लिंक पिन कर दूंगी। सेकेंडली, अगर आपके 100 मार्क्स से ऊपर आ रहे हैं मॉक्स में तो ही ज्वाइन करिएगा, मैं पहले ही बता रही हूँ। ये ना हो कि आपके 60-70 मार्क्स आ रहे हैं, नो, उनको फिर कुछ दिक्कत, उनको होता है ना कि ठीक से वो कर नहीं पाएंगे, फिर उनको लगेगा इंप्रूवमेंट नहीं हुई। जिसके नंबर 100 से ऊपर आ रहे हैं इररिस्पेक्टिव ऑफ एनी कैटेगरी, वो हमें ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी मैं मिलूंगी आपसे आने वाली वीडियोज में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। एंड अक्टूबर 15 के बाद आपका एग्जामिनेशन कभी भी हो सकता है। ये मत सोचिएगा कि एमटीएस के, हो सकता है एमटीएस के 2 दिन को गैप दे के ही स्टेनो का एग्जामिनेशन करवा ले। अक्टूबर एंड मतलब अक्टूबर एंड, यही सोच के चलिए अपने एग्जामिनेशन को, नवंबर लास्ट सोचिए भी मत, ठीक है। बाकी टेक केयर।